So what's up guys, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम लोग गाइस कुछ इस टाइप का सीखने वाले हैं अडोबी After Effects के अंदर। सो बेसिकली मैंने इस इफेक्ट को देखा था बाहुबली मूवी के अंदर। सो I thought कि कुछ इस टाइप का क्रिएट किया जाए, ठीक है। सो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है एंड जो भी फुटेज का मैं यूज़ कर रहा हूँ उन सभी का लिंक मैंने अपडेट कर दिया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप लोग जाके डाउनलोड कर सकते हैं for practice purpose. So video को शुरू करते हैं। सो यहाँ पे मैंने फुटेज को इंपोर्ट कर लिया है। सबसे पहला स्टेप हम लोग क्या करने वाले हैं, हम करेंगे अपने यहाँ पे मेन वीडियो को सिलेक्ट। उसके बाद मैं यहाँ पे जस्ट क्लिक कर रहा हूँ पेन टूल के ऊपर और सिंपली मैं यहाँ पे जस्ट एक रफ यहाँ पे मास्क क्रिएट कर रहा हूँ कुछ इस टाइप से, ठीक है। इसके अराउंड समथिंग लाइक this, कुछ इस टाइप से। इसके बाद यहाँ पे मैं जस्ट यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टीज़ को ओपन कर रहा हूँ मास्क की, और यहाँ पे मैं एक की फ्रेम ऐड कर रहा हूँ मास्क पाथ के ऊपर। उसके बाद हम लोग जस्ट कुछ फ्रेम आगे गए और यहाँ पे आपको एज पर द ऑब्जेक्ट आपको इसको करना है सेट कुछ इस टाइप से। थोड़ा बहुत आपको यहाँ पे सेट करना है, ज़्यादा मूवमेंट इसके अंदर है नहीं, ठीक है। सो कुछ इस टाइप से कर लेते हैं इसको। सो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद मैं यहाँ पे इसे कर रहा हूँ प्री कंपोज। सो यहाँ पे करेंगे सेलेक्ट लेयर को। इसके बाद हम एक मिनट, हाँ, इसके बाद यहाँ पे करेंगे right click then pre compose simply, और यहाँ पे इसे करेंगे मूव ऑल एट्रीब्यूट्स, और यहाँ पे मैं इसे कर रहा हूँ मेन वीडियो कॉम, ठीक है। इतना करने के बाद सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे इफेक्ट एंड प्रीसेट्स में, और यहाँ पे जस्ट टाइप करेंगे की लाइट, और की लाइट को इसके ऊपर यहाँ पे करेंगे जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप कुछ इस टाइप से। इसके बाद आपको यहाँ पे करना है कलर को पिक, जो भी आपका यहाँ पे ग्रीन कलर है कुछ इस टाइप से। और यहाँ पे मैं एक काम और कर रहा हूँ, मैं अपनी यहाँ पे दूसरी वीडियो को यहाँ पे इंपोर्ट कर रहा हूँ जो हमारी वाटर की यहाँ पे वीडियो है कुछ इस टाइप से। इसे रीनेम कर लेते हैं हम जस्ट वाटर वीडियो, ठीक है। अब इसके बाद अभी यहाँ पे छोटी मोटी यहाँ पे प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। सो क्या करेंगे, सिंपली गए यहाँ पे और इसे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ स्क्रीन मैट, और इसके बाद मैं यहाँ पे गया स्क्रीन मैट के अंदर, और बेसिकली मैं क्या करूँगा, ब्लैक को और ब्लैक करूँगा और वाइट को और वाइट करूँगा। सो यहाँ पे वैल्यूज़ को इंक्रीज़ कर रहे हैं कुछ इस टाइप से। इसके बाद थोड़ा बहुत हम वाइट को यहाँ पे शिफ्ट कर लेते हैं समथिंग लाइक दिस, ठीक है। इसके बाद मैं यहाँ पे कर रहा हूँ फाइनल रिजल्ट। इतना करने के बाद सिंपली मैं यहाँ पे एक इफेक्ट टाइप कर रहा हूँ मैट चोकर इफेक्ट, और इसको इसके ऊपर कर रहा हूँ अप्लाई कुछ इस टाइप से। और यहाँ पे इसकी वैल्यूज़ को आप कर लो कम, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। इसके बाद मैं यहाँ पे इसको सिंपली यहाँ पे शिफ्ट कर रहा हूँ समथिंग लाइक दिस, अब यहाँ पे मैं एक इमेज और लेके आ रहा हूँ, जस्ट यहाँ पे एक चाइल्ड की यहाँ पे इमेज है बच्चे की, ठीक है। यहाँ पे एस प्रेस करेंगे, एस फॉर स्केल, और इसको मैं यहाँ पे कर रहा हूँ छोटा कुछ इस टाइप से, और यहाँ पे इसको थोड़ा यहाँ पे रख लेते हैं, इसको यहाँ पे सेट कर रहे हैं समथिंग लाइक this. सो आप लोग यहाँ पे कुछ और भी यहाँ पे प्लेस कर सकते हो, ठीक है। सो आप यहाँ पे वीडियो भी प्लेस कर सकते हो। मैंने यहाँ पे बेसिकली वीडियो शूट की थी बट बच्चे के साथ वीडियो सही से शूट नहीं हो पाई, सो that's why मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ एक इमेज। आप यहाँ पे कुछ भी लगा सकते हो एज़ पर योर चॉइस। इसके बाद सिंपली आप इसको अरेंज कर दो कुछ इस टाइप से, समथिंग लाइक this. अब मैं क्या करने वाला हूँ, अब हमें गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं अभी हाथ में यहाँ पे मूवमेंट है, जो हमारा हैंड है वो कर रहा है मूव, बट इमेज हमारी यहाँ पे स्टिल है। सो हम लोग क्या करेंगे, जो भी हमारे पास यहाँ पे हैंड की मूवमेंट है उस सेम मूवमेंट को अप्लाई करेंगे हम इस इमेज के ऊपर, चाइल्ड की इमेज के ऊपर। सो इसके लिए हमें एक ट्रैक करना पड़ेगा अपने हैंड को। सो मैं क्या कर रहा हूँ, सिंपली यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ मेन वीडियो में, और यहाँ पे क्या इफेक्ट, यहाँ पे आपको मिलेगा बोरिस एफेक्ट्स मोका, और यहाँ पे आपको क्लिक करना है मोका ए ई, ठीक है। सो बेसिकली अगर आप लेटेस्ट वर्जन यूज़ कर रहे हैं अडोबी After Effects के, सो आपको ये वाला ऑप्शन मिल जाएगा, ये फ्री है, बट इसमें कुछ ऑप्शंस आपको नहीं मिलते हैं, बट इतने में हमारा काम हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पे करना है क्लिक जस्ट लॉन्च, और इससे पहले आप इसे यहाँ पे कर दो फुल, देन यहाँ पे क्लिक करो लॉन्च के ऊपर, देन यहाँ पे कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा। अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे कुछ इस टाइप से क्लिक कर रहा हूँ। अगर आपको यहाँ पे इंटरफेस कुछ इस टाइप से देखने को नहीं मिलता है तो आप सिंपली आप इसको यहाँ पे कर देना एसेंशियल, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, बॉटल के अराउंड यहाँ पे एक शेप ड्रॉ कर रहा हूँ कुछ इस टाइप से, समथिंग लाइक दिस। आपको यहाँ पे शेप ड्रॉ करनी है बॉटल के अराउंड, ठीक है, बिकॉज हमें यहाँ पे बॉटल की मूवमेंट के साथ यहाँ पे मैच करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे जस्ट क्लिक करना है ट्रैक के ऊपर। सो यहाँ पे ये इसको ट्रैक करना शुरू कर देगा। सो यहाँ पे ट्रैक कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद मैं यहाँ पे जस्ट क्लिक कर रहा हूँ इस आइकन के ऊपर, सो that जो भी हमने काम किया है वो यहाँ पे सेव हो जाएगा। इसको हम कर लेते हैं यहाँ से बंद। अब हम क्या करेंगे, एक बार हम यहाँ पे सिंपली जाते हैं इमेज के ऊपर और हम इसे करेंगे प्रीकम्पोज। सो राइट क्लिक करेंगे प्रीकम्पोज और यहाँ पे जस्ट इसको टाइप कर देते हैं चाइल्ड इमेज। ऐसा क्यों कर रहे हैं, बिकॉज अभी जब हम इसके ऊपर डेटा अप्लाई करेंगे सो that ये अपनी जगह में रहे। सो यहाँ पे गए सिंपली ट्रैकिंग डेटा के ऊपर और आपको यहाँ पे क्लिक करना है क्रिएट ट्रैकिंग डेटा, और आपको यहाँ पे मोका प्रो को बताना है कि आपको किस लेयर का डेटा आपको यहाँ पे चाहिए। सिंपली मैं ओके प्रेस कर रहा हूँ।
इसके बाद मैं अभी यहाँ पे कर रहा हूँ सिंपली ट्रांसफॉर्म और यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ चाइल्ड इमेज। सो बेसिकली हम डेटा को एक्सपोर्ट करने वाले हैं इस पर्टिकुलर इमेज के ऊपर। सो जो भी मूवमेंट हमारी इस हैंड के अंदर होगी वो आ जाएगी सेम इस पर्टिकुलर चाइल्ड के ऊपर। इसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है अप्लाई के ऊपर। So now we can see यहाँ पे थोड़ी बहुत यहाँ पे पोजीशन चेंज हो चुकी है, बट इसको अभी हम लोग यहाँ पे फिक्स करने वाले हैं। सो मैं यहाँ पे सिंपली गया चाइल्ड लेयर के ऊपर और यहाँ पे ट्रांसफॉर्म में गए। अभी हमें यहाँ पे स्केल की रिक्वायरमेंट नहीं है, सो मैं यहाँ पे स्केल के ऊपर जस्ट अनटिक कर रहा हूँ, ठीक है। अदरवाइज़ आप यहाँ पे इसको रख भी सकते हैं अगर आपको लगता है कि आपको चाहिए, ठीक है। सो अभी हम इसको यहाँ पे रख ही देते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको जस्ट क्लिक करना है पोजीशन के ऊपर, यहाँ पे कुछ इस टाइप से, सो that यहाँ पे सारे की फ्रेम्स यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगी। और सिंपली आप यहाँ पे इसे थोड़ा सा ऊपर कर लो एक साथ। इससे क्या होगा, हमारे यहाँ पे की फ्रेम्स के ऊपर कुछ इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा और हमारा काम भी यहाँ पे हो जाएगा कुछ इस टाइप से, ठीक है। नाउ सी, इसके बाद हम लोग क्या करने वाले हैं, अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। अब यहाँ पे मैं यहाँ पे चाहता हूँ जो हमारा थंब है यहाँ पे हैंड का, वो वीडियो के आगे आए। सो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे अपनी मेन वीडियो के ऊपर और इसको मैं यहाँ पे कर रहा हूँ डुप्लीकेट। सो एडिट में गए, डुप्लीकेट, और इसको लेके आ रहे हैं टॉप में और यहाँ पे जस्ट मैं टाइप कर रहा हूँ रोटो, इट मीन्स या तो मास्किंग कर लेते हैं, मास्किंग, और सिंपली यहाँ पे जाएंगे रोटो ब्रश टूल के ऊपर। अगर आपको नहीं पता कैसे यूज़ करते हैं रोटो ब्रश टूल, इसके रिगार्डिंग मैंने प्रॉपर वीडियो बना रखी है, आप लोग देख सकते हैं, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। देन आपको यहाँ पे डबल क्लिक करना है कुछ इस टाइप से और इसके बाद आपको जस्ट यहाँ पे सिलेक्ट करना है थंब वाला एरिया कुछ इस टाइप से, ठीक है। अदरवाइज आप इसे यहाँ पे पूरा ही कर लो और कुछ इस टाइप से, ठीक है। देन हम यहाँ पे जस्ट प्रेस करेंगे पेज डाउन और पेज डाउन प्रेस करते हैं, ठीक है। बेसिकली हम यहाँ पे एक फ्रेम आगे शिफ्ट कर रहे हैं इसको as per the video duration. इसके बाद यहाँ पे सिंपली क्लिक करेंगे फ्रीज के ऊपर, सो that ये जितने भी फ्रेम्स होंगे उन्हें कट आउट करना शुरू कर देगा। इसके बाद वापस आएंगे यहाँ पे कॉम्पोजिशन के अंदर और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे अब थंब यहाँ पे ऊपर आ चुका है। देन सिंपली आप लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे सिंपली आप जाओ रोटो ब्रश के प्रॉपर्टीज़ में और यहाँ पे आप थोड़ा बहुत इसे फेदर कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। अदरवाइज आप एक काम करो, मैट चोकर को नीचे शिफ्ट कर दो, ठीक है। और यहाँ पे आप इसकी थोड़ी बहुत वैल्यूज़ को और बढ़ा लो, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। अब गाइस इतना करने के बाद हम लोग यहाँ पे क्रिएट करेंगे इसकी शेडो, बिकॉज यहाँ पे हैंड और चाइल्ड इंटरेक्ट हो रहे हैं, सो यहाँ पे शेडो भी आएगी। सो इसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, सिंपली यहाँ पे इसे कर रहा हूँ डुप्लीकेट कॉपी। सिंपली एडिट में गए, डुप्लीकेट, और इसे यहाँ पे रीनेम कर रहा हूँ जस्ट शेडो।
इसे यहाँ पे जस्ट मैं यहाँ पे इसके ऊपर अप्लाई करने वाला हूँ फिल, जस्ट यहाँ पे टाइप करेंगे फिल, देन इसके ऊपर करेंगे ड्रैग एंड ड्रॉप। सो कुछ इस टाइप से अभी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। देन सिंपली आप क्या करो, यहाँ पे इसका कलर कर दो आप black as per the shadow. इसके बाद सिंपली जाएंगे यहाँ पे इफेक्ट एंड प्रीसेट्स में और यहाँ पे जस्ट टाइप करेंगे गॉसियन ब्लर और इसको इसके ऊपर करेंगे अप्लाई और यहाँ पे आप सिंपली इसकी वैल्यूज़ को इंक्रीज़ कर लो समथिंग लाइक दिस, ठीक है। और इस लेयर को आप शिफ्ट कर दो इस मास्किंग के नीचे, ठीक है। और यहाँ पर जस्ट टी प्रेस करो और इसकी ओपेसिटी आप कर लो अराउंड 50%। नाउ सी हमें यहाँ पे थोड़ा बहुत यहाँ पे शेडो देखने को मिल रही है। आप इसको और अच्छे से यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं और टाइम देकर। इसके बाद हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पे क्रिएट करेंगे रिफ्लेक्शन जो कि हमारे यहाँ पे वाटर के ऊपर आएगा। सो, इसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे जस्ट अपनी मेन वीडियो की यहाँ पे कर रहा हूँ डुप्लीकेट कॉपी, यहाँ पे जो हमारी मेन वीडियो है। इसके बाद यहाँ पे हम लोग क्रिएट करने वाले हैं रिफ्लेक्शन। सो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, मेन वीडियो की कर रहा हूँ डुप्लीकेट कॉपी कंट्रोल डी से और यहाँ पे इसे रीनेम कर रहा हूँ just reflection. Then right click करेंगे, ट्रांसफॉर्म फ्लिप वर्टिकल और इसको हम जस्ट यहाँ पे नीचे लेके आएंगे कुछ इस टाइप से। इसके बाद यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, सिंपली इसके ऊपर अप्लाई करने वाला हूँ सम डिस्प्लेसमेंट मैप, बिकॉज जब भी कोई चीज़ पानी में होती है सो वहाँ पे वो डिस्प्लेस होती है। सो इसलिए हम लोग यहाँ पे इसके ऊपर अप्लाई करने वाले हैं डिस्प्लेसमेंट मैप रिफ्लेक्शन लेयर के ऊपर। और यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, इसे मैं थोड़ा सा क्लोज कर लेता हूँ। यहाँ पे लेयर हम सिलेक्ट करेंगे वाटर, बिकॉज हम लोग डिस्प्लेस करने वाले हैं वाटर के साथ। नाउ सी, और यहाँ पे इसकी वैल्यू कर रहा हूँ मैं यहाँ पे लूमिनेंस, और इसे भी कर लेते हैं लूमिनेंस, और यहाँ पे आप वैल्यूज़ को इंक्रीज़ कर लो कुछ इस टाइप से, ठीक है। इवन आप लोग यहाँ पे इसका ब्लेंडिंग मोड चेंज कर सकते हो, बट अभी हम नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे मैं टी प्रेस कर रहा हूँ रिफ्लेक्शन में और यहाँ पे इसे कर रहा हूँ अराउंड 50% कुछ इस टाइप से, और हमें यहाँ पे कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा। अब गाइस इतना करने के बाद हम लोग क्या करने वाले हैं, मेन वीडियो की मैं यहाँ पे कर रहा हूँ डुप्लीकेट कॉपी कंट्रोल डी से और इसको लेके आ रहा हूँ टॉप में कुछ इस टाइप से। अभी मैं यहाँ पे इसकी आइज़ क्लोज कर रहा हूँ और इतने पार्ट को मैं यहाँ पे कर रहा हूँ मास्क, जिस भी लेयर की हमने यहाँ पे डुप्लीकेट कॉपी करी है, ठीक है। देन आइज़ को ओपन कर रहा हूँ और यहाँ पे मास्क की प्रॉपर्टीज़ में गए और यहाँ पे इसे मैंने कर दिया मास्क फेदर कुछ इस टाइप से, ठीक है। सो दैट हमें यहाँ पे कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा कि हाथ हमारा पानी के अंदर है, ठीक है, समथिंग लाइक दिस। और इसे हम कर लेते हैं फिर टू हंड्रेड परसेंट। अब गाइज इतना करने के बाद मैं यहाँ पे सभी लेयर को यहाँ पे कर रहा हूँ सिलेक्ट, बस वाटर वाली वीडियो को छोड़ देंगे जो हमारा मेन वाटर की वीडियो है, और कुछ इस टाइप से। देन राइट क्लिक करेंगे, सॉरी, अ, कुछ इस टाइप से, देन राइट क्लिक करेंगे प्री कंपोज, और यहाँ पे जस्ट टाइप कर रहा हूँ मैं मेन वीडियो, ठीक है। अब इतना करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे ऐड करने वाले हैं एक स्काई। सो सिंपली मैं यहाँ पे गया और मैंने यहाँ पे एक इमेज यहाँ पे ऐड कर दी कुछ इस टाइप से, बेसिकली बैकग्राउंड है ये। और यहाँ पे मैं एस प्रेस कर रहा हूँ, एस फॉर स्केल, इसको थोड़ा छोटा कर रहा हूँ और सेट कर लेता हूँ इसको समथिंग लाइक। इसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, सिंपली इसका इतना पार्ट यहाँ पे कर रहा हूँ मास्क कुछ इस टाइप से। देन मास्क में गए और यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ सम फेदर अराउंड टेन पिक्सल, थोड़ा बहुत और इंक्रीज़ कर लेते हैं कुछ इस टाइप से, ठीक है, या तो कर लेते हैं इसे अराउंड फिफ्टी। नाउ अभी हम यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे यहाँ पे बैकग्राउंड मूव कर रहा है। So as per the background movement हमें यहाँ पे सेम मूवमेंट अप्लाई करनी होगी जो भी हमने यहाँ पे फुटेज को ऐड करा है इसके ऊपर। सो हम क्या करेंगे, सिंपली गए वाटर वीडियो के ऊपर और यहाँ पे मैं जस्ट गया इफेक्ट बोरिस एफेक्ट्स मोका, देन यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ मोका ए ई, सिंपली यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ और हम अपनी मेन फुटेज को ट्रैक करने वाले हैं। सो सिंपली मैं यहाँ पे गया और मैंने यहाँ पे जस्ट चार पॉइंट यहाँ पे बनाए, ठीक है। वाटर के ऊपर आप पॉइंट्स ऐड मत करना, अदरवाइज ट्रैकिंग में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। इसके बाद सिंपली मैं क्या कर रहा हूँ, इसे कर रहा हूँ ट्रैक। यहाँ पे हमारी फुटेज ट्रैक हो चुकी है। इसके बाद सिंपली यहाँ पे इसे कर रहा हूँ सेव और यहाँ से क्लोज कर रहे हैं। अब इतना करने के बाद गाइस हम लोग यहाँ पे इसे करेंगे जस्ट रीनेम। मैं यहाँ पे इसे जस्ट कर रहा हूँ बैकग्राउंड, या तो हम एक काम करते हैं, इसे हम करते हैं प्री कंपोज। सो राइट क्लिक करते हैं प्री कंपोज और यहाँ पे जस्ट टाइप कर देंगे बैकग्राउंड, देन ओके प्रेस करेंगे। देन सिंपली हम गए अपनी वाटर वाली वीडियो में और यहाँ पे जाएंगे क्रिएट ट्रैक डेटा और यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे लेयर वन और यहाँ पे गए, देन इसे हम कर देंगे ट्रांसफॉर्म, देन इसे हम यहाँ पे कर देंगे बैकग्राउंड, देन हम यहाँ पे क्लिक करेंगे apply export. So now we can see यहाँ पे अभी हमारी इसकी पोजीशन चेंज हो गई है। सो यहाँ पे जस्ट पी प्रेस करते हैं बैकग्राउंड लेयर के ऊपर और यहाँ पे क्लिक करेंगे इसके ऊपर, देन थोड़ा बहुत हम यहाँ पे इसको नीचे कर लेते हैं शिफ्ट कुछ इस टाइप से, ठीक है। और एस प्रेस करते हैं और स्केल की अभी हमें यहाँ पे नीड नहीं है, सो मैं यहाँ पे इसको अनटिक कर रहा हूँ और इसे कर रहा हूँ अराउंड one zero three, it means one hundred three, कुछ इस टाइप से। अब मैं क्या कर रहा हूँ, अपनी मेन वीडियो के ऊपर अप्लाई करने वाला हूँ सम टिंट और टिंट को इसके ऊपर करेंगे अप्लाई और यहाँ पे वाइट कलर को मैं यहाँ पे कर रहा हूँ चेंज अराउंड दिस और इसे कर रहा हूँ कॉपी और बैकग्राउंड के ऊपर पेस्ट कर रहा हूँ और इसके ऊपर भी कर रहा हूँ पेस्ट, बट इन सब की वैल्यू मैं कर रहा हूँ अराउंड फिफ्टी कुछ इस टाइप से, ठीक है। इसे आप भूलना मत, इसकी वैल्यू को फिफ्टी करना, समथिंग लाइक दिस।
इसके बाद मैं यहाँ पे ले रहा हूँ एक new adjustment layer, right click करेंगे, न्यू एडजस्टमेंट लेयर और टॉप में लेके आएंगे और इसके ऊपर मैं अप्लाई करने वाला हूँ सम ग्लो कुछ इस टाइप से। और यहाँ पे आप लोग ग्लो की जस्ट प्रॉपर्टीज़ को चेंज कर लो, समथिंग लाइक दिस। देन इसके बाद मैं यहाँ पे जस्ट टाइप कर रहा हूँ कैमरा लेंस ब्लर और इसको अप्लाई कर रहा हूँ मैं जस्ट वाटर की वीडियो के ऊपर और यहाँ पे इसकी वैल्यू कर रहा हूँ अराउंड टेन कुछ इस टाइप से। देन इस कैमरा लेंस ब्लर को कॉपी कर रहा हूँ कंट्रोल सी से और इसे अप्लाई कर रहा हूँ बैकग्राउंड के ऊपर और यहाँ पे वैल्यू कर रहा हूँ अराउंड फिफ्टीन, समथिंग लाइक दिस। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, थोड़ी बहुत यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टीज़ को और चेंज कर लेते हैं। देन इसके बाद मैं यहाँ पे इसके ऊपर अप्लाई करने वाला हूँ लुमेट्रिक कलर और सिंपली क्रिएटिव में गए और यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ एक प्रीसेट जो कि यहाँ पे आपको नीचे देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पे जस्ट क्लिक करना है S L iron S D R, ठीक है। और यहाँ पे आप लोग इसकी इंटेंसिटी कम कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। सो मैं अभी यहाँ पे इसे कर रहा हूँ एट्टी, देन इसका वाइब्रेंस कर रहा हूँ अराउंड माइनस थर्टी कुछ इस टाइप से, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे हम लोग कुछ Optical Flare ऐड करने वाले हैं। सो राइट क्लिक करेंगे, न्यू सॉलिड और यहाँ पे जस्ट टाइप कर रहा हूँ Optical Flare और इसको यहाँ पे प्रेस कर रहा हूँ ओके। देन सिंपली क्या इफेक्ट में यहाँ पे आपको मिलेगा वीडियो को पायलट। सो बेसिकली मैंने प्लगइन को इंस्टॉल कर रखा है, मैं उसका भी लिंक अपडेट कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप लोग जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और सिंपली यहाँ पे गए ऑप्शंस में और इन सभी को मैं यहाँ पे कर रहा हूँ क्लोज़ और यहाँ पे मैं एक ले रहा हूँ optical flare something like this, then okay press करेंगे और इसका ब्लेंडिंग मोड कर रहा हूँ मैं ऐड और इसको मैं कर रहा हूँ यहाँ पे नीचे शिफ्ट बैकग्राउंड से ऊपर और यहाँ पे जो भी इसका पॉइंट है इसको हम यहाँ पे कर लेते हैं कुछ इस टाइप से। इसको आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। इसके इंटेंसिटी या ब्राइटनेस कर रहा हूँ अराउंड फिफ्टी, ठीक है। इसके बाद इन सभी लेयर को मैं यहाँ पे कर रहा हूँ pre compose. So control A press कर रहा हूँ, देन यहाँ पे राइट क्लिक प्री कंपोज और यहाँ पे जस्ट टाइप कर रहा हूँ फाइनल आउटपुट। इसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, अगेन यहाँ पे ले रहा हूँ एक adjustment layer. So right click करेंगे, न्यू एडजस्टमेंट लेयर और इसके ऊपर मैं अप्लाई करने वाला हूँ यहाँ पे विगल और विगल पोजीशन और यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ और इसकी वैल्यू कर रहा हूँ अराउंड टू, ठीक है। देन अपनी मेन फुटेज को मैं थोड़ा साइज़ को इंक्रीज़ कर रहा हूँ, एक्सप्रेस करेंगे और यहाँ पे इसका साइज़ कर देंगे अराउंड वन ज़ीरो थ्री या तो वन ज़ीरो फाइव कर देते हैं, वन हंड्रेड फाइव, ठीक है। गाइस अगर आपको यहाँ पे और कलर करेक्शन करनी है, लेट सपोज आप इसके ऊपर कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। सो मैं अभी यहाँ पे एक कर्व्स यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ थोड़े बहुत कुछ इस टाइप से और यहाँ पे कर्व्स को मैं थोड़ा बहुत यहाँ पे इसकी हाईलाइट मिड पॉइंट चेंज कर रहा हूँ। सो फाइनली गाइस हमारी फुटेज कुछ इस टाइप से रेडी हो चुकी है। आज की वीडियो के लिए गाइस बस इतना ही था। I hope करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी, आपको वीडियो समझ में आई हो। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। इसके अलावा कुछ भी डाउट्स होते हैं वीडियो के रिगार्डिंग आप लोग कमेंट कर सकते हैं एंड आप लोग हमारे इंस्टाग्राम एंड फेसबुक पे हमें फॉलो कर सकते हैं। हम लोग वहाँ पे कुछ ना कुछ अपडेट करते रहते हैं अपने काम के रिगार्डिंग। तब तक के लिए guys take care, bye bye, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।